Don't forget to click on bell icon to get all latest updates.
देश के जाने माने Mathematician Vashishtha Narayan Singh की जिंदगी पर बायोपिक की घोषणा हुई है। वशिष्ठ जी की जिंदगी पर आधारित इस फिल्म को नीरज पाठक डायरेक्ट करेंगे। एक्सेल मीडिया एंड एंटरटेनमेंट ने मंगलवार को फिल्म को प्रोड्यूस करने की घोषणा की है। Director नीरज पाठक ने कहा कि Vashishtha Narayan Singh के बारे में जब मैंने पढ़ा तो उनसे मिलने गया। जब उनसे पहली बार मिला तब उन्होंने सबसे पहले पूछा कि बबुआ कुछ खाएगा। उस समय वो सेंस में नहीं थे। इसके बाद जब मैं उनके घर गया तब देखा कि उनके घर में नेम प्लेट नहीं बल्कि उनके घर की दीवारों पर गणित के फॉर्मूले लिखे हुए थे। ये देखकर मुझे पता चला कि ये वशिष्ठ नारायण का घर है। इसके बाद मुझे ऐसा लगा कि वशिष्ठ की अद्भुत कहानी दुनिया के सामने कहनी चाहिए। नीरज पाठक ने कहा कि उन्हें इस बात का दुख है कि ये फिल्म वो उनके जीते जी नहीं शुरू कर पाए। अब ये फिल्म उनके लिए एक श्रद्धांजलि के तौर पर हो सकती है। उनका जीवन बेहद ही उतार चढ़ाव से भरा हुआ है और हर कोई उनकी जिंदगी की कहानी जानना चाहता है। जल्द ही फिल्म के स्टार कास्ट का ऐलान किया जाएगा और जल्द ही फिल्म की शूटिंग शुरू हो जाएगी। बता दें कि हाल ही में Vashishtha Narayan Singh का लंबी बीमारी के बाद 74 इयर्स की उम्र में निधन हो गया। वशिष्ठ जी अपने गणितीय सूत्रों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने ही पहली बार आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को चुनौती दी थी। वशिष्ठ नारायण को किताबें पढ़ने का बेहद शौक था और वो अपना अधिकतम समय पढ़ने में ही गुजारते थे। Bureau report, Indian film history. For more interesting and updated Bollywood news, please subscribe Indian Film History YouTube channel.